दोस्तों, मैं संदीप डिकोडिंग नेट जेआरएफ से आज हम लोग बात करेंगे प्लेटो के बारे में। प्लेटो पॉलिटिकल साइंस के एक इंपॉर्टेंट फिलोसफर हैं और उनको समझना बहुत ही ज़रूरी है। तो प्लेटो को समझने का सबसे अच्छा तरीका है कि उनके कॉन्टेक्स्ट को समझा जाए। वो एक ऐसी सिचुएशन में थे, ऐसे ज़माने में जी रहे थे जहाँ पे एक वार हुआ था स्पार्टा और एथेंस के बीच में, जहाँ स्पार्टा जीत गया था। तो सोसाइटी को ठीक करने के बारे में सोच रहे थे कि कैसे एथेंस को स्ट्रांग बनाया जाए, कैसे बेटर बनाया जाए, जिसको, जिसका उनको कारण लग रहा था कि एथेंस में बहुत करप्शन है। तो उन्होंने ये फिलोसफी देने की कोशिश करी है। वो एक पहला इंपॉर्टेंट एस्पेक्ट है। दूसरा जो है कि उन पर किन लोगों का प्रभाव था, पैथागोरस, परमेनिडीज और Socrates. पैथागोरस का जियोमेट्री का थ्योरी था, जिससे आपको ये लगता है कि जो रियलिटी है उसको आप मैथ के थ्रू देख सकते हैं। प्लेटो को भी ऐसा ही लगता था। दूसरा जो है उन्होंने लिया प्रभावित होकर आइडिया परमानेंस लिया कि जो भी चीज़ें हैं वो थोड़ी परमानेंट होती हैं, कंटिन्यूटी होती है उनके बीच में। Socrates का जो था, जो नॉलेज का थ्योरी है कि क्या होती है रियलिटी, उसके बारे में जो था वो Socrates से लिया और Socrates की डेथ से भी वो प्रभावित हुए थे, क्योंकि जो डिसीजन था उनको सजाए मौत देने का, उसकी वजह से भी प्रभावित थे। एक और इम्पॉर्टेंट जो एस्पेक्ट है वो है सोफिस्ट लोगों का। जिस सोसाइटी में वो जी रहे थे वहाँ पे सोफिस्ट लोगों का बोलबाला था। सोफिस्ट लोग वो लोग होते थे, वो टीचर्स होते थे जो लोगों को इंडिविजुअलिज्म के बारे में सिखाते थे, प्रॉफिट मेकिंग के बारे में सिखाते थे और जो बेसिक चीज़ें हैं लाइफ की उनके बारे में सिखाते थे। तो प्लेटो को लगता था कि यही रियलिटी नहीं है, इसके बियॉन्ड भी लाइफ है जिसको आप समझना है, और वो जब नॉलेज हो जाएगा लोगों को, वो जानकारी हो जाएगी, तब ज़्यादा बेहतर वो रूल कर पाएंगे और ज़्यादा बेहतर सोसाइटी बन पाएगी। फिर हम मेथड्स की बात करते हैं कि प्लेटो ने कौन सा मेथड यूज किया। तो डिडक्टिव मेथड यूज किया जहाँ पे उनके पास ऑलरेडी कंक्लूजन होते थे। डायलेक्टिक मेथड का मतलब होता है कि डायलॉग के थ्रू सही तरीके से कुछ निकालने की कोशिश करी हुई है। उनको आइडियलिस्ट, यूटोपियन और रेडिकल बोला जाता है। आइडियलिस्ट इसलिए बोला जाता है क्योंकि वो आइडिया को प्रियोरिटी देते थे मटेरियल से। आइडियलिस्ट इसलिए भी बोला जाता है क्योंकि जैसे हम सिंपल सेंस में बोलते हैं कि ये आइडियलिस्ट है, क्योंकि उनको एक अपना मॉडल पता है कि यही बेस्ट मॉडल है, उसी को फॉलो करने की कोशिश कर रहे हैं। यूटोपियन भी इसीलिए बोला गया है क्योंकि उनका मॉडल जो है वो बहुत पॉसिबल नहीं है, ये लोगों को लगता है। रेडिकल इसलिए बोला गया है क्योंकि उस समय की ग्रीक सोसाइटी में जो बातें चल रही थी उसके एकदम रेडिकल विचार थे उनके, जिसकी वजह से उनको फेमिनिस्ट और अलग-अलग बातें कही गई हैं। फिर हम एक अलग बात जो है उसमें वो है कि प्लेटो रियलिटी को कैसे देखते हैं। तो प्लेटो को लगता है कि जो रियलिटी हम देख पा रहे हैं वो वास्तव में रियलिटी नहीं है, वो सिर्फ परछाई है जो रियलिटी है उसकी। वैसे ही फिर उन्होंने एक गुफा वाला एग्जाम्पल दिया है कि गुफा में अगर आप घुसे हैं, आपको कोई बाहर निकालेगा तो शुरू में बहुत अलग अजीब सा लगेगा आपको, थोड़ा डर भी लगेगा उसके बाद। तो उन्होंने बताया कि तब आप रियलिटी देखते हैं। तो सेम है कि जब लोग एक प्रोसेस के थ्रू जाते हैं, पढ़ाई के थ्रू वो चीज़ें करते हैं, जियोमेट्री और ये सब प्रैक्टिस करते हैं, तब वो रियलिटी देख पाएंगे, ऐसे रियलिटी नहीं देख पाएंगे। अब हम जो मेन आइडियाज़ हैं इनके, उस पर बात करेंगे। तो पहला जो आइडिया है वो philosopher-king का है, बहुत ही इंपॉर्टेंट आइडिया है। philosopher-king का आइडिया उन्होंने इसलिए दिया क्योंकि उनको लगता है कि सोसाइटी में बहुत ही करप्शन है और जो रूलर्स हैं उन्हें सही ज्ञान ही नहीं है। तो उन्होंने बताया कि सबसे बेस्ट सिस्टम वहाँ होगा जहाँ फिलोसफर जो है वो राजा होगा, क्योंकि उसको सही चीज़ों की जानकारी होगी और जब उसको सही चीज़ों की जानकारी होगी तो उसे लालच नहीं होगा अपने बारे में, खुद पे कंट्रोल होगा, रीजन डोमिनेट करेगा। ये सब बातें उन्होंने बताई। फिर उन्होंने जो थ्योरी ऑफ सोल दिया है तो उन्होंने तीन बातें बताने की कोशिश करी है कि तीन चीज़ें होती हैं, एक होता है रीजन, एक होता है स्पिरिट और एक होता है एपेटाइट। और इन तीनों में से जो डोमिनेट करेगा वो वैसे क्लास में जाएगा। तो जो सबसे अपर लेयर उन्होंने बनाई उसमें बताया कि जिन लोगों का रीजन डोमिनेट करता है, और फिर उसको अलग-अलग जो छोटे-छोटे सिटी स्टेट्स थे उनसे जोड़ने की भी कोशिश करी। जिन लोगों में स्पिरिट और करेज डोमिनेट करेगा वो दूसरे नंबर पे होंगे, तीसरे नंबर पे वो लोग होंगे जिनमें डिजायर डोमिनेट करती है। ये बातें समझना ज़रूरी है क्योंकि जो आइडियल स्टेट का कॉन्सेप्ट आएगा plato का बाद में, वो इन सब बातों से प्रभावित होता है। फिर हम बात करेंगे थ्योरी ऑफ justice की। थ्योरी ऑफ justice plato का एक इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट है। इसमें जो चार लोगों के बीच में डायलॉग हो रहा है उसको जानने की ज़रूरत है। वो जो चार लोग नोशन देते हैं उनमें से एक बोलता है कि ये अपनी ड्यूटी करने जैसा है, कि जो आपका ड्यूटी है वो काम करेंगे वही न्याय है। दूसरा बोलेगा कि आप किसी का जो भी आपके ऊपर उधार है वो देने दें, चाहे कोई आपके साथ गलत कर रहा है तो उसके साथ गलत करें, जो सही कर रहा है उसके साथ सही करें, ये न्याय है। तीसरे ने कहा कि जो पावरफुल लोग हैं, जो रूल बनाते हैं, जो वो कहते हैं वही न्याय है। चौथे ने कहा कि जो गरीब लोगों की मदद करते हैं या प्रोटेक्टिव स्टेट बनाने की कोशिश करते हैं वो न्याय है। plato ने इन चारों को कहीं ना कहीं बताया कि नहीं यही नहीं है, इसके बियॉन्ड भी न्याय है। उनका जो न्याय का कॉन्सेप्ट है वो क्वालिटी ऑफ सोल के बारे में, कि न्याय एक ऐसा सिस्टम बनाएगा जहाँ पे जो रीज़न है वो डोमिनेट करे, जो डिजायर वाला है, इरेशनल डिजायर है वो कंट्रोल में रहे, और ऐसा सिस्टम जो बनेगा वो न्याय होगा। फिर उन्होंने थ्योरी ऑफ एजुकेशन दी। थ्योरी ऑफ एजुकेशन में उन्होंने बात करी है कि एज वाइज कि कैसे किस एज में कौन सी पढ़ाई होनी चाहिए, और उन्होंने कुछ अलग-अलग राज्यों से ये मॉडल थोड़ा सा सीखने की कोशिश की है। स्पार्टा से कुछ बातें ली हैं, दूसरे राज्यों से कुछ बातें ली हैं, ताकि बेस्ट मॉडल बना पाएँ। फिर थ्योरी ऑफ कम्युनिज्म में हम बात करेंगे, उसमें प्रॉपर्टी का और फैमिली का। फैमिली का, अ, कम्युनिज्म करने का मतलब है कम्युनिज्म ऑफ वाइफ, ताकि बेस्ट ब्रीड जो है एथेंस में निकल के आए, एथेंस सोसाइटी अच्छी हो पाए। और प्रॉपर्टी का इसलिए करा है क्योंकि वहाँ पे करप्शन ना हो। अ, दोस्तों इस वीडियो में इतना ही। अगले वीडियो में हम plato के और भी कॉन्सेप्ट्स जो हैं उनके बारे में बातें करेंगे और उनके जो मेन डिबेट्स हैं उनके बारे में बात करेंगे। ऐसे ही देखते रहें वीडियो, लाइक करें, सब्सक्राइब करें और ऐसे ही आपको सिंपल लैंग्वेज में वीडियो बना के हम लोग डालते रहेंगे।